अगला सवाल है, मेरे शौहर ने मुझे एक साल से छोड़ दिया है और सबको मालूम है कि अब मेरा कोई चांस नहीं है, तो क्या मेरी talaq हो गई? मेरे घर वाले रिश्ता भी ढूंढ रहे हैं। ये किसी बहन का सवाल है जिसमें ये पूछा गया है कि एक साल हो गया उनके शौहर ने उनको छोड़ दिया है और अब एक साल होने के बाद उनके घर वाले उनके लिए कोई दूसरा मुनासिब रिश्ता ढूंढ रहे हैं। तो पूछना ये चाह रही हैं कि, कि एक साल छोड़ने के बाद क्या ये talaq हो गया, और साथ में ये भी कि जो रिश्ता ढूंढ रहे हैं उसका क्या है। इन दोनों बातों को समझना चाहिए। पहली बात ये कि अगर बंदे ने talaq नहीं दिया, ऐसे ही घर पे मैके में छोड़ रखा उसको, तो इसको talaq नहीं कहते, निकाह ख़त्म नहीं हुआ है, ये अच्छी तरह जहन में रखें। अगर औरत चाहे निकाह ख़त्म करवा सकती है, यानी वो talaq नहीं दे रहा है तो ये औरत khula ले सकती है या काजी किसी तरह से निकाह फस कर सकता है। एक औरत के लिए रास्ता है अलग होने का, लेकिन जब तक औरत ये रास्ता चुन के अपने आप को उसकी निकाह से आज़ाद नहीं करती है, khula के ज़रिए या फस के ज़रिए, और वो बंदा talaq भी नहीं दे रहा, तब तक ये औरत ये नहीं समझ सकती कि मुझ पर talaq हो गया। ये औरत का निकाह अभी बाकी है। तो ये मसला पहले समझ लें कि निकाह अभी बाकी है, एक साल छोड़ना, एक साल क्या दस साल भी छोड़ दे तो हम ये नहीं कह सकते कि निकाह टूट गया है। कितना भी साल छोड़ दे लेकिन उसको हम ये नहीं कहेंगे कि निकाह टूट चुका है। निकाह बाकी रहेगा जब तक कि talaq ना दे, या जब तक कि शौहर मर ना जाए, या जब तक कि कोई शौहर गुम हो गया, लापता हो गया, मफकूद है, मिसिंग है, तो उसके बावजूद भी हम ये नहीं कहेंगे निकाह टूट गया जब तक कि एक काजी बैठ के उसके निकाह को फस ना कर दे। तो ये बात जहन में रखें कि अगर निकाह हुआ है, निकाह बाकी है, निकाह नहीं टूटा। अब आगे जो दूसरी बात है ना कि मेरे घर वाले रिश्ता ढूंढ रहे हैं तो गलत कर रहे हैं। जब आपका निकाह बाकी है तो आप दूसरा रिश्ता क्यों ढूंढ रहे हैं? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि एक औरत अगर इद्दत में है, मतलब उसको talaq दे दिया किसी ने, उसकी इद्दत अभी ख़त्म नहीं हुई है, तो उस इद्दत के दौरान भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कोई आदमी उसको रिश्ता ना भेजे, पैगाम ना भेजे। तो आपका मसला इद्दत का भी नहीं है, बल्कि आपका मसला आप तो पूरी तरह से निकाह में है, इसलिए आपका रिश्ता कहीं चलाना, कहीं बातचीत करना ये गलत बात है। आपको रिश्ता ढूंढना है, यहाँ से निकाह ख़त्म कीजिए, रिश्ता ढूंढिए। लेकिन एक शौहर के साथ निकाह बाकी है, इसके बावजूद भी दूसरे रिश्ते की तलाश, ये गलत, ये गलत है, इसकी गुंजाइश नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। मर्द के लिए तो गुंजाइश है क्योंकि वो एक से ज़्यादा शादी कर सकता है। अगर उसकी एक बीवी है तो बीवी के होते हुए ढूंढे दूसरी शादी कर सकता है, कोई मसला नहीं। लेकिन एक औरत तो एक वक्त में एक ही शौहर के साथ रह सकती है, तो जब तक उस शौहर से अलग नहीं हो जाती वो दूसरा रिश्ता नहीं ढूंढ सकती, ये उसके लिए मुनासिब नहीं। खुलासा ये है कि आपके केस में आपका talaq नहीं हुआ है और जब talaq नहीं हुआ है तो आपके लिए आपके घर वाले दूसरा रिश्ता नहीं ढूंढ सकते। हाँ, दूसरा रिश्ता ढूंढना है, पहले ये निकाह तोड़वाइए, ख़त्म कीजिए, उसके बाद दूसरा रिश्ता ढूंढिए। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।